अगर आप इस रेमेडी को एक बार अप्लाई करेंगे ना तो सच पूछिए आप इसके दीवाने बनने वाले हैं। ये इतना ज़्यादा कारगर है। उसके लिए आपको वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। जैसे जैसे मैं बताई हूँ वैसे वैसे आपको फॉलो करना पड़ेगा।
हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं हूँ निधि, आप सबका welcome करती हूँ Niidhi kitchen lifestyle channel पे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे। आज इस वीडियो में मैं बहुत ही बेहतरीन रेमेडी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी, सारा डिटेल, कैसे इसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, सारा कुछ आपको दिखने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलिएगा, ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहेगी। वीडियो अगर पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेमेडी को।
अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप किसी भी वेसल में बना सकते हैं। फर्स्ट आपको लेना है एक चम्मच ना चाय पत्ती, जो भी आपके किचन में अवेलेबल है। सेकंड आपको यहाँ पे ऐड ऑन करना है एक चम्मच इतना मेथी दाना। मैं आपको बता दूं कि चाय पत्ती में होता है निकोटीन, जो कि हमारे बालों पे एक डार्क कलर लेके आता है, बालों को सिल्की एंड शाइनी बनाता है। मेथी दाना जड़ से मजबूत बनाता है और बालों को काला भी करता है। अब ये ब्लैक सीड जो है इसे हम बोलते हैं कलौंजी। दोस्तों ये ईज़िली आपको मिल जाएगा मार्केट में, वैसे घर पे भी होता है अचार और हम इसमें डालते हैं, पराठे में डालते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। कलौंजी हमारे बालों को डार्क कलर देता है, ब्लैक बनाता है। एक चम्मच इतना मैं ऐड ऑन की हूँ यहाँ पे coffee पाउडर, किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। अब आपको यहाँ पे ऐड करना है एक ग्लास इतना पानी। इन सबको मिक्स करना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें पकाना है। पकाना इतना है जब तक कि ये हाफ रिड्यूस ना हो जाए। रिड्यूस हो जाने के बाद इसका कलर बिल्कुल डार्क आ जाएगा और ये मैजिकल वाटर आपका बनके रेडी हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि ये आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। जब भी आपको अप्लाई करना हो इसे निकालें और एज अ स्प्रे आप कर सकते हैं अपने hair रूट्स पे, पूरे हेयर्स पे। नहीं तो आप चाहें तो कॉटन बॉल से इसे पूरे hair रूट्स पे लगा लें, हेयर्स पे लगा लें। लेकिन ये देखिए इस तरह से ये हो चुका है। अब आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे बिल्कुल ढक के छोड़ देना है। ढक के आपको तीन से चार घंटे के लिए छोड़ना है। उसके बाद इसे आपको अप्लाई करना है अपने बालों पे। अगर बहुत ज़्यादा सफ़ेद बाल है ना तो हफ्ते में दो बार इसे ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करके आपको एक से डेढ़ घंटे के लिए बालों पे छोड़ देना। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, जैसे hair बॉइलिंग करते हैं। नेक्स्ट डे आप शैम्पू कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.